जय हिंद दोस्तों, Divya Hindi Academy में आपका स्वागत है। मैं सुभाष आपको पढ़ाने वाला हूं sindhu ghati sabhyata। sindhu ghati sabhyata इस तरीके से पढ़ेंगे कि कभी किसी एग्जाम में एक भी प्रश्न गलत ना हो। तो ये PET का पहला वीडियो यानी PET का जो इतिहास का पहला जो टॉपिक दिया है sindhu ghati sabhyata दिया है। तो PET को देखते के हुए हम इस वीडियो को अपलोड किए हैं। आने वाला जो वीडियो होगा वैदिक सभ्यता होगा। तो PET के लिए तो महत्वपूर्ण है और ऑल वन डे एग्जाम, कोई भी एग्जाम हो, जैसे ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है और भी स्टेट के एग्ज़ाम होते हैं, पुलिस के एग्ज़ाम हो गया, एसएससी का एग्ज़ाम हो गया, तो सभी में sindhu ghati sabhyata से क्वेश्चन पूछता है। तो हमारे Divya Hindi Academy चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि बेल आइकन दबाएंगे तो कोई भी वीडियो अगला जो अपलोड करेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। और जो भी PET का जो हिंदी का सिलेबस दिया है PET में, वो भी हम अपने वीडियो के माध्यम से आपको पढ़ाएंगे। और पूरा जीएस तो करा रहे हैं, करंट अफेयर भी लेके आए हैं हम। एडुटेरिया का जो करंट अफेयर है उसको करा रहे हैं एक एक टॉपिक करके। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और जो वीडियो है इसको लास्ट तक देखिएगा, फिर जीवन में कभी किसी का वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं होगा दोस्तों। तो आइए sindhu ghati sabhyata हो उसको समझते हैं। sindhu ghati sabhyata, sindhu ghati sabhyata जो होती है ये नगरी सभ्यता होती है। कहा जाता है कि ये जो सभ्यता है इसके समकालीन सभ्यता भी थी विश्व में, लेकिन तो ऐसी सभ्यता नहीं थी, इतना विकास नहीं था। और भारत का एक ऐसा सभ्यता है जो प्राचीन भी है और विकासशील भी है। बताइए इसका जो समय होता है सी फोर्टीन के माध्यम से समय बताया जाता है, यानी कार्बन डेटिंग पद्धति के माध्यम से इसका समय बताया जाता है 2500 ईसा पूर्व से लेके 1750 ईसा पूर्व, यानी आप 2000 लगभग ईस्वी चल रहा है और ये ईसा पूर्व है, यानी एक ईस्वी के पहले भी हम काउंट करेंगे जितना पीछे गया है, और इधर ईस्वी से लेकर के हम 2022 तक पहुंच गए हैं, तो जोड़ेंगे लगभग 4500 वर्ष के पहले की सभ्यता है और ये नगरी सभ्यता थी दोस्तों, नगरी सभ्यता थी। तो आइए आप लोग इस तरीके से पढ़िएगा कि इसको आप एग्जाम में धुआं धुआं इसका कर दे दोस्तों। तो चलिए खोज आता है जो sindhu ghati sabhyata यानी हड़प्पा, इसको और भी नाम कह सकते हैं, हड़प्पा भी कहते हैं, हड़प्पा, क्योंकि हड़प्पा जो नगर था, हड़प्पा जो जगह का नाम है, वहीं पे खुदाई हुई थी। तो चलिए इसका कैसे खोज होता है इसको पहले समझ लेते हैं। हड़प्पा इसका नाम और है सैंधव सभ्यता, सैंधव सभ्यता, सैंधव सभ्यता, यानी तीनों नाम से इसको हम ले सकते हैं। तीनों नाम sindhu ghati sabhyata, हड़प्पा सभ्यता, सैंधव सभ्यता, तीनों नाम इसका आता है। तो हड़प्पा सभ्यता इसलिए पड़ता है कि सबसे पहले जो खुदाई हुई थी वो हड़प्पा में हुई थी 1921 में सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में दयाराम साहनी द्वारा। दयाराम साहनी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के भारतीय वो उसमें अध्यक्ष थे, लेकिन तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जो अध्यक्ष होते हैं सर जॉन मार्शल, कहा जाता है कि रेलवे की पटरी की खुदाई हो रही थी तो वहीं पे ये सभ्यता मिली थी, कुछ साक्ष्य मिले थे, कुछ साक्ष्य मिले थे, तो इसीलिए हम लोग समझते हैं इसको। आगे चलिए देखा जाए कि इसकी खोज सर्वप्रथम 1826, 1826 में चार्ल्स मैसन, एक चार्ल्स मैसन होते हैं जो कहते हैं कि यहाँ कोई सभ्यता है। कहाँ पे? जहाँ पे हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई है, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता की 1921 में दयाराम साहनी द्वारा सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में हुई है। वहीं पे कहा जाता है कि 1826 में चार्ल्स मैसन ये बताते हैं कि यहाँ पे कोई सभ्यता है, लेकिन तो ये सभ्यता का ये नाम नहीं दे पाते हैं कि कितना पुराना सभ्यता है, ये कितना पुराना सभ्यता है और इसका नाम क्या है, कुछ नहीं बता पाते हैं। इसलिए हम लोग इनको प्रमाणित रूप से इनका नहीं माना जाता है कि sindhu ghati sabhyata का इन्हीं ने खोज किया था। लेकिन तो पूर्णतः खोज जो आता है, पूर्णतः खोज 1921 ईस्वी में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के अधिकारी सर जॉन मार्शल के निर्देशन में, सर जॉन मार्शल के निर्देशन में दयाराम साहनी द्वारा पाकिस्तान के पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मांटगोमरी जिला रावी नदी के तट पे हड़प्पा में हुआ था दोस्तों। तो देखिए 1921 में दयाराम साहनी द्वारा हड़प्पा में इसकी खोज किया गया है, तो इसी का नाम हो जाता है हड़प्पा सभ्यता। और ये हड़प्पा सभ्यता जो है रावी नदी के किनारे हुई है दोस्तों, रावी नदी के किनारे हुई है। तो देखिए दयाराम साहनी के द्वारा रावी नदी के किनारे हुई है, पाकिस्तान में रावी नदी। लेकिन तो रावी नदी से लेकर के दोस्तों, रावी नदी से लेकर के जो सिंधु नदी होती है, ठीक है ना, सिंधु नदी होती है, वहाँ तक हड़प्पा की खुदाई होते जाता है और साक्ष्य मिलते जाते हैं। इसलिए हम sindhu ghati sabhyata भी देते हैं दोस्तों, इसका नाम sindhu ghati sabhyata भी देते हैं, सैंधव सभ्यता भी देते हैं। आगे चलेंगे इसका आकार कैसे है? इसका आकार दोस्तों त्रिभुजाकार है। इसका आकार कैसा है? त्रिभुजाकार है। और एक ऐसी सभ्यता है, सबसे प्राचीन सभ्यता है, भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता है। ये भी क्वेश्चन बनते हैं। तो आगे देखेंगे, त्रिभुजाकार है, ये भी याद करिएगा। और सबसे प्राचीन सभ्यता है, इसको भी याद रखिएगा दोस्तों। आगे चलते हैं, इसका क्षेत्रफल का बात आएगा तो ये लगभग तेरह लाख वर्ग किली किमी में फैला हुआ था दोस्तों, तेरह लाख वर्ग किलोमीटर ये फैला हुआ था। तो इसकी भौगोलिक स्थिति के बारे में बात करते हैं, भौगोलिक स्थिति के बारे में बात करते हैं, यानी जो त्रिभुजाकार है लेकिन तो उसका हम चारों दिशा में देखेंगे, कौन उत्तरी दिशा में कौन स्थल है, ये क्वेश्चन पूछता है। कौन पूर्वी स्थल है सबसे, कौन सबसे पश्चिमी स्थल है, कौन सबसे दक्षिणी स्थल है, ये भी क्वेश्चन पूछता है दोस्तों। तो दे, देखिए sindhu ghati sabhyata का जो सबसे उत्तरी जो पूरा स्थल खोज हुआ है वो मांडा हुआ है, यानी जे एंड के, यानी जम्मू कश्मीर। सबसे उत्तरी जो स्थल है मांडा है, जम्मू कश्मीर। और सबसे आपको दक्षिणी जो मिलेगा दैमाबाद, दैमाबाद महाराष्ट्र में है। और सबसे पूर्वी जो मिलेगा आलमगीरपुर, आलमगीरपुर यूपी में पड़ेगा, ठीक है, आलमगीरपुर यूपी में मेरठ में पड़ेगा दोस्तों, मेरठ में पड़ेगा। और सबसे ये बात आता है, सबसे पश्चिमी जो स्थल आएगा sindhu ghati sabhyata सुतकांगेडोर बलूचिस्तान में पड़ता है दोस्तों, सुतकांगेडोर बलूचिस्तान में पड़ता है। तो ये चारों क्वेश्चन आप याद रखिएगा, उत्तरी में मांडा, दक्षिणी में दैमाबाद, पूर्वी में आलमगीरपुर और पश्चिमी में सुतकांगेडोर। तो एक क्वेश्चन और बनेगा दोस्तों कि यहाँ उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितना है दोस्तों, उत्तर से दक्षिण की लंबाई मतलब विस्तार लंबाई कितना होगा, तो लगभग 1200 किलोमीटर होगा दोस्तों, 1200 किलोमीटर होगा। आपसे ये भी पूछेगा पश्चिम से पूर्वी लंबाई बताइए, पश्चिम से पूर्वी का विस्तार बताइए, तो 1500 किलोमीटर बताइएगा दोस्तों, 1500 किलोमीटर बताइएगा। तो चलिए आप लोग कॉपी पेन ले करके एक एक पॉइंट को नोट करिएगा। पहले तो वीडियो को देख करके समझिए, उसके बाद एक बार और हो सकता है वीडियो को देख करके आप उसको नोट्स करिएगा, क्योंकि आज समझ के नोट्स कर लेंगे फिर किसी का वीडियो नहीं पढ़ना पड़ेगा। तो आगे चलते हैं, इसका विस्तार देखते हैं भारत में कहाँ कहाँ किस राज्य में होता है। देखिए भारत में गुजरात में, भारत के गुजरात में, हरियाणा में, राजस्थान में, जम्मू कश्मीर में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, महाराष्ट्र में, ठीक है ना, हरियाणा में, राजस्थान में और जम्मू कश्मीर में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, महाराष्ट्र, यानी जो भारत में विस्तार हुआ है इतना विस्तार इन प्रदेशों में sindhu ghati sabhyata का विस्तार है। लेकिन तो यही पाकिस्तान में देखा जाएगा दोस्तों, पाकिस्तान में विस्तार देखा जाएगा तो पाकिस्तान में पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब के देखिए पंजाब दो पार्ट में बट गया ना। आप 14 अगस्त 1947 को आपसे पाकिस्तान अलग हुआ है, यानी भारत से पाकिस्तान अलग हुआ है, और 15 अगस्त को हम लोग अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं जो कि आगे आने वाला है। तो 1921 में खोज हुआ है ना, 1921 में खोज हुआ है और देश का बंटवारा बाद में होता है। तो देश का बंटवारा बाद में होता है तो पंजाब दो भागों में बढ़ जाता है। कुछ पंजाब लगभग आधा चला जाता है जम्मू पाकिस्तान में और आधा पंजाब कहाँ रह जाता है, भारत में रह जाता है। तो ऐसा कंफ्यूजन में न रहिएगा कि यहाँ पंजाब हम लिखे हैं, पाकिस्तान में पंजाब, तो ये पाकिस्तान का पंजाब जो भाग चला गया है, और एक पंजाब होता है भारत वाला, यानी पंजाब पाकिस्तान में भी पड़ता है और भारत में भी पड़ता है। देश के बंटवारे के समय पंजाब भी बट गया था। आगे चलेंगे दोस्त समकालीन सभ्यता पे, समकालीन सभ्यता पे चलेंगे। इसके समकालीन सभ्यता जैसे चीन की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, मेसोपोटामिया इराक की सभ्यता है दोस्तों, मेसोपोटामिया इराक की सभ्यता है, मिस्र की सभ्यता था, मिस्र की सभ्यता था, एक माया की सभ्यता होती है, जो माया की सभ्यता होती है दोस्तों वो मैक्सिको की होती है। लेकिन तो ये जो सभ्यता था इतना विकास नहीं था। हमारे sindhu ghati sabhyata जो भारत का सभ्यता है जितना विकासशील यानी विकास हुआ था, नगरीय सभ्यता है, इसी के समकालीन कोई भी सभ्यता दुनिया का इससे तुलना नहीं कर सकता था। तो इसलिए sindhu ghati sabhyata हमारे प्राचीनतम सभ्यता में से एक है और यूनिक है दोस्तों। आगे चलेंगे तो ये क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि समकालीन सभ्यता कौन-कौन थी, तो आपके सामने है दोस्तों। एक तो मेसोपोटामिया की सभ्यता जो है इराक की सभ्यता है, मिस्र की सभ्यता है, मिस्र की सभ्यता है, एक माया की सभ्यता जो मैक्सिको देश की है, माया की सभ्यता जो मैक्सिको देश की है। तो हमारी ये जो sindhu ghati sabhyata थी दोस्तों नगरी थी। ये हमारी sindhu ghati sabhyata कैसी थी, नगरीय थी, उच्च कोटि की सभ्यता थी और सड़कें जाल पद्धति पे थे। जैसे आज सड़कें होती हैं, एक दूसरे को समकोण पे काटती हैं, एक दूसरे को समकोण पे काटती हैं, चौराहा बन जाता है, उसी तरीके से उस समय भी सड़कें थी। और आगे चलेंगे दोस्तों, देखेंगे यहाँ पे नाली भी है, ठीक है ना, नाली भी मिला है, चबूतरा भी मिला है पक्की ईंटों का। जैसे आज भी देखेंगे कोई पीपल का वृक्ष है बीच में, उसके चारों ओर चबूतरा बन गया है, पक्की ईंटों का, गांव में देखेंगे, शहरों में भी कहीं-कहीं दिखने को मिलता है। तो इस तरीके से दोस्तों sindhu ghati sabhyata यानी 4500 वर्ष के पहले भी यहाँ पे देखा गया। उस चबूतरे में उस चबूतरे में गेहूं, जौ, चावल का साक्ष्य भी मिला है, चावल का साक्ष्य भी मिला है। आगे देखेंगे दोस्तों, नगर दो भागों में विभक्त था। नगर की कितने भागों में विभक्त था? दो भागों में विभक्त था। तो देखिए, एक दुर्ग क्षेत्र होता था, एक नगर क्षेत्र होता था। एक दुर्ग क्षेत्र होता था, एक नगर क्षेत्र होता था। दुर्ग क्षेत्र को पश्चिमी टीला कहते थे और जो नगर क्षेत्र था पूर्वी टीला कहते थे। नगर दुर्ग क्षेत्र में शासक वर्ग रहते थे दोस्तों, दुर्ग क्षेत्र में शासक वर्ग रहते थे और नगर क्षेत्र में आम जनता रहती थी, नगर क्षेत्र में आम जनता रहती थी। लेकिन तो यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछता है दोस्तों कि दुर्ग क्षेत्र और नगर क्षेत्र में से कौन सा रक्षा प्राचीर से घिरा था। अब रक्षा प्राचीर क्या है? जैसे दुर्ग क्षेत्र में कौन लोग हैं? शासक वर्ग रहते हैं, शासक वर्ग रहते हैं। तो शासक वर्ग जहाँ पे रहते हैं दुर्ग क्षेत्र में, चारों ओर से रक्षा प्राचीर घिरा था दोस्तों, रक्षा प्राचीर से चारों ओर घिरा था। रक्षा प्राचीर का मतलब ये होता है कि सैनिक पहरा देंगे और किले के चारों ओर जैसे प्राचीर बना होता है, सैनिक पहरा देंगे, उस तरीके से होता था, उसी को कहते हैं। तो आपको पूछेगा sindhu ghati sabhyata में यानी हड़प्पा सभ्यता में यानी हड़प्पा नगर में कौन सा नगर यानी कौन सा पार्ट, पूर्वी पार्ट या पश्चिमी पार्ट, यानी पश्चिमी या पूर्वी, दोनों में से कोई पूछेगा आपसे कि कौन दुर्ग क्षेत्र से, दुर्ग क्षेत्र में शासक वर्ग रहते थे, तो बताइए दुर्ग क्षेत्र रक्षा प्राचीर से घिरा था कि नगर क्षेत्र रक्षा प्राचीर से घिरा था। तो यहाँ पे आपको दुर्ग क्षेत्र देखिए हम घेरे हुए हैं, यहाँ पे दुर्ग क्षेत्र आपका शासक वर्ग रहते थे, रक्षा प्राचीर से घिरा रहता था दोस्तों, रक्षा प्राचीर से। नगर क्षेत्र में आम जनता रहती थी तो यहाँ पे नहीं घिरा रहता था। आगे आएंगे हड़प्पा के प्रमुख साक्ष्य। हड़प्पा के प्रमुख साक्ष्य, आपको साक्ष्य से भी क्वेश्चन देखने को मिलता है दोस्तों, साक्ष्य से क्वेश्चन भी मिल-, बनता है। तो आइए देखिए हड़प्पा से क्या-क्या साक्ष्य मिला है। बारह कमरों का अन्नागार मिला है, यानी जहाँ पे जैसे आज गोदाम है, गोदाम होता है तो गोदाम के तरह बारह कमरों का बड़े-बड़े कमरे थे, अन्नागार मिला है, यानी जहाँ पे अन्न रखा जाता है। और वृत्ताकार चबूतरा भी मिला है दोस्तों, वृत्ताकार चबूतरा भी मिला है। और उस चबूतरे में क्या मिले हैं? गेहूं और जौ, गेहूं और जौ। और वो चबूतरा पक्की ईंटों का बनी होती थी दोस्तों, पक्की ईंटों का बनी होती थी। और यहाँ पे आवास, आवास भी मिले हैं, जहाँ पे दक्षिण में जहाँ लोग रहते हैं उसके दक्षिण में, आवास के दक्षिण में मिला है आठ थर्टी सेवन, आठ थर्टी सेवन कब्रिस्तान मिला है। मतलब जहाँ पे आपका आवास है, यानी जो लोग रहते थे उसके दक्षिणी में आठ थर्टी सेवन के नाम से एक कब्रिस्तान भी मिला है। तो बताइएगा दोस्त, अगर पूछेगा कि कब्रिस्तान कहाँ मिला है तो आप बताइएगा कि हड़प्पा सभ्यता मिला है। आगे आप लोग देखेंगे कि स्वास्तिक चिन्ह भी मिला है। जो स्वास्तिक चिन्ह होता है दोस्तों वो भी मिला है हड़प्पा से, याद रखिएगा। आगे एक और साक्ष्य मिला है, पीतल की बनी इक्का गाड़ी। पीतल की बनी इक्का गाड़ी, इक्का गाड़ी आज भी चलता है। तो उस समय कैसा था, पीतल का बना हुआ था। तो कुछ लोग इसमें समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये सब साक्ष्य कैसे मिला। ये देखिए, पहले ही बता देते हैं दोस्तों कि ये जो सभ्यता थी इतनी विकासशील यानी विकास वाला, इतनी उच्च कोट की थी, तो ये कहा जाता है बाढ़ आने से, भूकंप आने से, यानी प्राकृतिक आपदा से ये समाप्त हो गई, यानी एकदम समाप्त हो गई, विलुप्त हो गई। तो वही ना 1921 में जो दयाराम साहनी द्वारा उस जगह पे अंग्रेज़ों का समय था, उस जगह उस जगह पे ट्रेन के पटरी की खुदाई हो रही थी। आपके जो भारत में मुंबई से थाने चलती है, जो ट्रेन चलती है अट्ठारह सौ तिरपन। सॉरी दोस्तों, लाइट चला गया था, तो चलिए फिर से शुरुआत करते हैं हम लोग। तो अभी हम पीतल की बनी इक्का गाड़ी ये सब बताएं कि साक्ष्य मिला था, कहाँ से मिला था, आपके हड़प्पा से। तो एक बार और बताते हैं हड़प्पा का नाम क्यों पड़ा। हड़प्पा वो जगह था जहाँ पे खुदाई हुई थी, इसलिए हड़प्पा सभ्यता नाम पड़ा। और sindhu ghati sabhyata क्यों नाम पड़ा, देखिए रावी नदी के तट पर ये हड़प्पा की खोज हुई थी। तो रावी नदी से लेकर के सिंधु नदी के बीच की जो घाटी होती है, यानी सिंधु नदी के पास जब खुदाई होती गई तो वहीं तक सीमित थी, वहीं तक साक्ष्य मिला, तो इसलिए sindhu ghati sabhyata रख दिया गया। और एक नाम और है सैंधव सभ्यता, और इसको और क्या कहते हैं, कांस्य युगीन सभ्यता भी कह सकते हैं दोस्तों, कांस्य युगीन सभ्यता। तो आइए चलिए, इतनी उच्च कोटि की सभ्यता थी तो आइए देखते हैं यहाँ का सैंधव सभ्यता का जो आर्थिक जीवन कैसी थी, यानी sindhu ghati sabhyata का आर्थिक जीवन कैसी थी उसको देख लेंगे दोस्तों। आर्थिक जीवन देख लेंगे कि आर्थिक रूप से कैसे थे। तो देखिए, बाढ़ तो आता था, ठीक है ना, बाढ़ तो आता था। मोहनजोदाड़ो फिल्म देखे होंगे दोस्तों, sindhu ghati sabhyata का एक प्रमुख नगर होता था, अतिरिक्त नगर जो सिंधु नदी के किनारे होता है। तो वहाँ पे मोहनजोदाड़ो में देखे होंगे किस तरीके से बाढ़ आता है और ऋतिक रोशन बाढ़ में एक अच्छा काम करके बचाते हैं सबको। तो बाढ़ के बाद नवंबर माह में, नवंबर माह में गेहूं एवं जौ बोते थे सब लोग, गेहूं और जौ बोते थे। और नौ प्रकार की फसलों का साक्ष्य मिला है। फसलें कितना है? नौ प्रकार की। उसमें प्रमुख था जो मुख्य था गेहूं और जौ। यानी sindhu ghati sabhyata में हड़प्पा सभ्यता के लोगों का गेहूं और जौ सबसे मुख्य फसल था। तो सर्वप्रथम आपको देखिए नौ फसल आपको बताते हैं। देखिए एक तो गेहूं हो गया, दूसरा जौ हो गया, तीसरा चावल हो गया, चौथा तिल हो गया, चना हो गया, सरसों हो गया, खजूर हो गया, तरबूजा हो गया और कपास हो गया। देखिए कपास सबसे महत्वपूर्ण है sindhu ghati sabhyata में। आपसे पूछता है क्वेश्चन कि कपास की खेती विश्व में सर्वप्रथम कहाँ किया गया, तो आप जवाब देंगे sindhu ghati sabhyata के लोग, यानी सैंधव सभ्यता के लोग क्या किए हैं, ये सबसे पहले कपास की खेती किए हैं। तो कपास की खेती के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है। और भारत में पूछेगा कि कपास सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो आप गुजरात में बताएंगे काली मिट्टी में। तो कपास सर्वप्रथम सैंधव वासियों ने कपास की खेती किया था दोस्तों। जो कपास की रुई निकलता है, ठीक है ना, कॉटन निकलता है। अब देखिए आगे चलेंगे, यहाँ पे देखिए कोई मुद्रा थी कि क्या थी, जो वस्तु थी क्रय, देखिए क्रय विक्रय जो था, क्रय विक्रय मतलब खरीदने का और बेचने का माध्यम क्या था, कोई मुद्रा थी कि कैसे करते थे। क्रय विक्रय का जो माध्यम था वस्तु विनिमय था, यानी आप गेहूं देंगे तो और कुछ लेंगे। मोहनजोदाड़ो फिल्म में दिखाया गया था। देखिए sindhu ghati sabhyata का एक प्रमुख क्या नगर है आपका, मोहनजोदाड़ो एक प्रमुख नगर है। तो आज जैसे मान लीजिए एक हमारा भारत है, भारत एक सभ्यता के जैसा है, भले अलग-अलग सभ्यताएं हैं। तो एक दिल्ली केंद्र है दोस्तों, दिल्ली केंद्र है, लेकिन तो चले जाएंगे अभी इलाहाबाद में तो वहाँ भी मुद्रा और वहाँ की मुद्रा लगभग सेम है, सेम का क्रय विक्रय होता है इस समय मुद्रा के द्वारा होता है। तो ऐसे ही हर जगह क्या होता था, वस्तु विनिमय था, यानी एक वस्तु देंगे दूसरी वस्तु लेंगे। तो मोहनजोदाड़ो फिल्म में दिखाया गया है, मोहनजोदाड़ो में कि ऋतिक रोशन क्या लाता था, नील लाता था, अपने गांव से नील की खेती करके नील लेके आता था बैलगाड़ी पे, और क्या करता था वो गेहूं एवं जौ वगैरह खरीद के ले जाता था, यानी वस्तु विनिमय था, एक वस्तु दीजिए दूसरी वस्तु लीजिए। आगे चलते हैं दोस्तों, मुहरों पर, मुहरों पर कुबड़ वाले सांड अंकित पाए गए हैं। मुहरों पर मुहर होता था, कुबड़ वाले सांड अंकित पाए गए हैं। ये भी क्वेश्चन पूछता है दोस्तों। और यही कुबड़ वाले सांड जो अंकित पाए गए हैं, इनकी पूजा किया जाता था दोस्तों, इनकी पूजा किया जाता था कुबड़ वाले सांड की। आगे चलेंगे व्यापार। देखिए sindhu ghati sabhyata का व्यापार भी होता था। इसके समकालीन जो सभ्यता है, जैसे मोटामिया, मेसोपोटामिया की सभ्यता इराक का है, मिस्र की सभ्यता, दक्षिणी भारत से भी होता था। देखिए कैसे होता था, मेसोपोटामिया से लाजवंत मणि का आयात होता था। मतलब मेसोपोटामिया से आयात मतलब अ है तो अ का मतलब आया, तो आयात का मतलब आया, निर्यात का मतलब गया। तो आयात करते थे दोस्तों, क्या करते थे? लाजवंत मणि का मेसोपोटामिया से आयात करते थे सिंधु वासियों ने, यानी हमारे देश की जो प्राचीनतम सभ्यता है। और कर्नाटक से और अफगानिस्तान, कर्नाटक यानी दक्षिणी भारत में पड़ता है, कहीं कहीं बुक में आपको लिखा होगा दक्षिणी भारत से और कर्नाटक और अफगानिस्तान से सोना का आयात होता था। यानी सोना कहाँ से आता था? कर्नाटक से और अफगानिस्तान से सोना का आयात करते थे सिंधु वासियों ने। तो आगे चलेंगे, चांदी का आयात कहाँ से होता था, यानी चांदी कहाँ से आती थी? तो देखिए अफगानिस्तान और ईरान से, अफगानिस्तान और ईरान से चांदी आता था। और तांबा कहाँ से आता था दोस्तों? तांबा देखेंगे खेतड़ी से क्या आता था? तांबा आता था, खेतड़ी से तांबा आता था। और सीसा कहाँ से आता था? ईरान से आता था। तो ये आपका व्यापार हो गया दोस्तों, आयात मतलब आता था, तो इसको भी याद रखिएगा। आगे चलेंगे, सर्वाधिक मुहरे, सर्वाधिक मुहरे सेलखड़ी की मुहरें मिली हैं दोस्तों। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछता है कि सर्वाधिक मुहरें किसकी मिली हैं? सेलखड़ी की। और वो मुहरें कैसी होती थी? वर्गाकार होती थी दोस्तों, वर्गाकार होती थी। आगे चलेंगे तो सर्वा मुहर पे क्या अंकित होते थे? एक सिंगरी पशु अंकन होते थे। मुहरों पर एक श्रृंगी पशु का अंकन मिलता था दोस्तों, एक श्रृंगी पशु का अंकन मिलता था मोहरों पे। और आगे चलेंगे, देखेंगे सैंधव समाज का, सैंधव समाज मातृसत्तात्मक था दोस्तों। सैंधव समाज कैसा था? मातृसत्तात्मक था। ये भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि sindhu ghati sabhyata यानी सैंधव समाज कैसा था, पितृसत्तात्मक था कि मातृसत्तात्मक? तो मातृसत्तात्मक है, यानी माता मुखिया होगी घर की। आगे चलेंगे दोस्तों, सैंधव सभ्यता का आर्थिक जीवन देखेंगे। सैंधव सभ्यता का आर्थिक जीवन देखेंगे तो आर्थिक जीवन देख लीजिए, यहाँ पे मिट्टी की पकी हुई मूर्तियाँ, मिट्टी की पकी हुई मूर्तियाँ मिली, ठीक है ना, सॉरी, सैंधव सभ्यता का धार्मिक जीवन, आर्थिक तो हम लोग देख लिए हैं दोस्तों, धार्मिक जीवन देखेंगे। मिट्टी की पकी हुई मूर्तियां, मातृदेवी की मूर्ति और पुरुष देवता जैसे पशुपति शिव की आकृति मिली है। तो इससे ये पता चलेगा, देखिए मातृदेवी की प्रतिमा मिले, अगर मिट्टी की पकी हुई मूर्तियों में से मातृदेवी की प्रतिमा मिले और पुरुष देवता यानी पशुपति शिव की आकृति मिले, तो यानी किसको मानते हैं ये लोग? हिंदू धर्म में मानते हैं। ये लोग कैसे, किस धर्म को मानते थे दोस्तों? हिंदू धर्म को मानते थे। तो दयाराम साहनी जो हैं, हमारे दयाराम साहनी जो उत्खन, उत्खनन करता है, खोज करता है, इस, इस साक्ष्य से वो कहते हैं कि ये लोग हिंदू धर्म को मानते थे दोस्तों, और सही भी। आगे चलेंगे, हिंदू धर्म के उपासक तो होंगे अगर ये मातृदेवी की प्रतिमा रखते हैं और पशुपति शिव की उपासना करते थे, तो ये लोग क्या होंगे, हिंदू धर्म को मानते थे। तो चलिए इसकी लिपि के बारे में देखिए। उस समय वस्तु विनिमय थी, क्रय, क्रय विक्रय वस्तु विनिमय थी, तो लिखा उखा जाता था कि नहीं, देखा जाएगा कि इनका लिपि क्या था। जैसे हिंदी हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं और अंग्रेजी रोमन लिपि में लिखते हैं, तो इस समय इनकी लिपि क्या थी, तो लिपि के बारे में देखेंगे दोस्तों। भावचित्रात्मक थी, यानी भावचित्रात्मक थी। कुछ चित्र अंकन होते थे, जैसे कुछ जानवर के कुछ और चिन्ह अंकन होते थे, तो उसी लिए भाव चित्रात्मक कहते हैं दोस्तों, और अज्ञात भी कहते हैं। और क्या कहते हैं, अज्ञात भी कह सकते हैं और भाव चित्रात्मक भी कह सकते हैं। और ये मिद्र भांडों पर अंकित होते थे। और ये लिपि कैसी होती थी, मिद्र भांडों पर अंकित होती थी दोस्तों, मिद्र भांडों पर अंकित होती है और दाएं से बाएं लिखी जाती थी। कैसे लिखी जाती है, ये भी क्वेश्चन आता है। दाएं से बाएं लिखी जाती थी दोस्तों, दाएं से बाएं लिखी जाती थी। और 400 से 450 अक्षरों की संख्या प्राप्त हुई है। 400 से 450 अक्षर का संख्या मिला है इसमें। तो आपको ये भी याद रखना है कि sindhu ghati sabhyata की लिपि भावचित्रात्मक या अज्ञात। अब ये बात आ जाएगा, चलिए sindhu ghati sabhyata कैसी सभ्यता है, आदि ऐतिहासिक वाली है कि ऐतिहासिक है कि प्राग ऐतिहासिक है। पहले हम लोग बत, हम आपको बताएंगे कि प्राग ऐतिहासिक क्या होता है। देखिए प्राग ऐतिहासिक होगा कि जिसको न लिखा गया हो, मतलब प्राग ऐतिहासिक काल मतलब समय, उस समय को कहा जाएगा प्राग ऐतिहासिक काल, जिसके बारे में उस समय की घटना के बारे में ना लिखा गया हो ना पढ़ा गया हो, तो प्राग ऐतिहासिक काल है। क्या है? प्राग ऐतिहासिक काल है। और आदि ऐतिहासिक काल जो होता है, देखिए आदि ऐतिहासिक काल, sindhu ghati sabhyata आदि ऐतिहासिक काल होता है। यानी sindhu ghati sabhyata में लिखे तो गए, चिन्ह बनाए तो गए, लेकिन तो पढ़े नहीं गए, तो उसको कहेंगे जो लिखा गया हो लेकिन तो पढ़ा न गया हो उसको आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। तो sindhu ghati sabhyata हमारा कैसी सभ्यता है? आदि ऐतिहासिक काल है दोस्तों, आदि ऐतिहासिक काल है। क्वेश्चन छपेगा दोस्तों। तो आगे चलेंगे, आदि ऐतिहासिक काल समझ लिए। तो ये जो भाव चित्रात्मक था, भाव से जानते थे क्या लिखा है उस समय के लोग, बाद में नहीं कोई पढ़ पाया, इसलिए कहते हैं भाव चित्रात्मक थी, आदि ऐतिहासिक काल थी। और आपको एक और बता देते हैं कि ऐतिहासिक काल क्या होता है। तो आगे चलेंगे, अधिका ऐतिहासिक काल उसको कहते हैं जो लिखा गया हो और पढ़ा भी गया हो, जो लिखा गया हो और पढ़ा भी गया हो। जैसे आज का इतिहास चल रहा है, हम लोग प्राचीन इतिहास इसके बाद पढ़ेंगे, वैदिक सभ्यता से लेकर के फिर अशोक अशोक के बारे में पढ़ेंगे, आगे चल के मध्यकालीन पढ़ेंगे, तो लिखा भी गया है और हम लोग पढ़ते हैं, तो उसको ऐतिहासिक काल कहते हैं। तो एक बार रिवीजन करेंगे, जो लिखा न गया हो और पढ़ा भी नहीं गया होगा, जब लिखेंगे नहीं तो पढ़ेंगे कैसे, उसे प्रागैतिहासिक काल। और जो लिखा गया हो लेकिन तो पढ़ा नहीं गया हो उसे आदि ऐतिहासिक काल यानी sindhu ghati sabhyata. प्रागैतिहासिक काल क्या होगा, जो आदिमानव वाला काल होता है दोस्तों, आदिमानव वाला काल होता है उसको कहते हैं। और आपको ऐतिहासिक काल जो इस समय चल रहा है, ठीक है ना, इसको कहते हैं ऐतिहासिक काल, जिसको लिखा गया हो और पढ़ा गया हो। आगे चलेंगे, आगे चलेंगे दोस्तों। देखिए sindhu ghati sabhyata में एक हड़प्पा जो नगर होता है सबसे महत्वपूर्ण होता है। तो आप हड़प्पा पढ़ चुके हैं, हड़प्पा से क्या क्या यहाँ साक्ष्य मिला है ये भी देख लिए हैं। तो आपको बताएं ना कि दिल्ली एक केंद्र है, लेकिन तो कई उस उससे कई मिलते जुलते कैसे राज्य होंगे। जैसे मान लीजिए अभी मध्य प्रदेश है, यूपी है, तो उसी के आधार पे यहाँ पे हड़प्पा एक प्रमुख नगर था, उसके रिलेटेड, उसी के समकालीन, उसी के जैसा और क्या थी, और भी नगर मिली है, तो उसको भी पढ़ते हैं दोस्तों। चलिए एक प्रमुख जो नगर मिलेगी मोहनजोदाड़ो मिलेगी। एक प्रमुख हड़प्पा के बाद जो मिलेगी मोहनजोदाड़ो मिलेगी। मोहनजोदाड़ो को कहते हैं माउंट ऑफ डेथ। यही है, यही ऋतिक रोशन वाला फिल्म मोहनजोदाड़ो जो आया था, आप लोग यूट्यूब पे होगा देख लीजिएगा डाउनलोड करके, बहुत बढ़िया फिल्म है। क्वेश्चन कम से कम कहानी याद रहेगा तो कुछ इंटरेस्ट आएगा पढ़ने में। तो मोहनजोदाड़ो यही है, मोहनजोदाड़ो इसको कहते हैं माउंट ऑफ डेड, यानी मित्रकों मित्रकों का टीला, मृतकों का टीला भी कहते हैं दोस्तों। इसको याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है। तो इसका जो खोज किए थे, खोजकर्ता है राखाल दास बनर्जी हैं दोस्तों। राखाल दास बनर्जी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में लरकाना जिला में, लरकाना जिला में सिंधु नदी के किनारे दोस्तों, सिंधु नदी के किनारे 12 अप्रैल 1922 को एक खोज किए थे, ठीक है ना। मोहनजोदाड़ो का खोज किसने किया? पाकिस्तान के सिंध प्रांत में राखाल दास बनर्जी ने पाकिस्तान के सिंध प्रांत में लरकाना जिला पाकिस्तान में पड़ता है, उसी के पास सिंधु नदी है, उसी के किनारे मोहनजोदाड़ो की खोज 12 अप्रैल 1922 को हुई। तो यहाँ से देखते हैं साक्ष्य क्या क्या मिले हैं। साक्ष्य को देखेंगे तो यहाँ से विशाल अन्नागार मिला है। देखिए 12 कमरों का अन्नागार अभी हम पढ़ाए हैं कि यहाँ पे हड़प्पा में मिला है। कहाँ पे मिला है? 12 कमरों का अन्नागार हड़प्पा में मिला है।
बारह कमरों का अन्नागार। लेकिन तो आप लोगों को देखिए बारह कमरों का अन्नागार हड़प्पा में मिला है, लेकिन तो आपको विशाल अन्नागार पूछेगा तो मोहनजोदड़ो लगाएंगे दोस्तों, मोहनजोदड़ो लगाएंगे। और आपको आ जाए विशाल स्नानागार कहाँ से मिला, विशाल स्नानागार कहाँ से मिला, तब भी आप क्या लगाएंगे, मोहनजोदाड़ो। मोहनजोदाड़ो फिल्म में स्नानागार जो है उसको दिखाया गया है। चलिए इस स्नानागार की लंबाई चौड़ाई गहराई को देखते हैं, कितनी लंबाई चौड़ाई गहराई है। तो देखिए पैंतालीस दशमलव सात एक मीटर लंबा है यह स्नानागार, यानी स्विमिंग पूल जानते हैं ना, स्विमिंग पूल उसी तरीके का था। इसीलिए कहते हैं दोस्त कि पैंतालीस सौ वर्ष के पहले ये स्विमिंग पूल बनाए थे लोग, तो इसीलिए हमारी सभ्यता कैसी थी, सबसे विकास वाला सभ्यता थी, सबसे उच्च कोटि की सभ्यता थी दोस्तों। तो पैंतालीस सौ वर्ष के पहले तो यह स्नानागार पैंतालीस दशमलव सात एक मीटर लंबा था, पंद्रह दशमलव दो तीन मीटर चौड़ा था और इसकी गहराई कितनी थी दोस्तों, डेढ़ मीटर गहरी थी। और ये पक्की ईंट की बनी थी दोस्तों। कैसी बनी थी, पक्की ईंट की बनी थी। और जिस जिप्सम की एक इंच की प्लस्तर हुआ था, ठीक है ना, जिप्सम से जुड़ाई हुआ था दोस्तों, सॉरी जिप्सम से क्या हुआ था, ईंटों की जुड़ाई होता है, ठीक है ना, जिप्सम से ईंटों की जुड़ाई होता है। लेकिन तो B two minus, B two minus का प्लस्तर, बी टू मीनस का एक इंच का प्लस्तर किया गया था पूरा स्नानागार के चारों तरफ दोस्तों, ठीक है। आगे चलेंगे, मार्शल महोदय, देखिए sindhu ghati sabhyata की खोज किसने किया, हड़प्पा की खोज किसने किया, हड़प्पा की खोज किसने किया, सर जॉन मार्शल के निर्देशन में दयाराम साहनी ने किया है। तो वही भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जो अधिकारी होते हैं, यानी देश गुलाम था उस समय, देश क्या था दोस्तों, गुलाम था उन्नीस सौ इक्कीस में, देश गुलाम था, किससे था, अंग्रेजों से गुलाम था। तो उस समय जो भी बड़े-बड़े अधिकारी होते थे, कौन होते थे, अंग्रेज होते थे। इसलिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का अधिकारी कौन थे, सर जॉन मार्शल थे। लेकिन तो उसमें एक भारतीय थे दयाराम साहनी, तो उन्हीं के नेतृत्व में खु-, खुदाई हुआ था दोस्तों। तो देखेंगे वही सर जॉन मार्शल जो कहते हैं इसको स्नानागार को।